इस वीडियो में उदाहरण चार का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, निम्नलिखित प्रतिरूप को देखिए। उपर्युक्त, देखिए उपर्युक्त का मतलब होता है, देखिए उप मतलब ऊपर और युक्त का अर्थ होता है कहना, कहा गया, ठीक है, यानी ऊपर कहे गए प्रतिरूप का उपयोग करते हुए निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए, ठीक है, यानी ऊपर दिए गए बोल सकते हैं या ऊपर कहे गए प्रतिरूप का उपयोग करते हुए निम्नलिखित का मान निकालना है। तो देखिए इसको थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे देखिए दो का घन माइनस एक का घन बराबर, देखिए यहाँ क्या लिखना है एक, देखिए क्या लिखा है एक, और यहाँ क्या है दो है तो लिखेंगे दो, और इससे एक कम कर देना, दो से एक कम करेंगे तो क्या होगा एक, गुना करेंगे और दो के बाद क्या होता है तीन, तो यहाँ लिखना है तीन, ठीक है। अब देखिए जैसे यहाँ कितना होगा दो पर क्यूब यानी दो पर पावर तीन तो कितना होगा आठ, और यहाँ माइनस एक करेंगे तो कितना होगा सात, ठीक है। तो यहाँ भी देखिए उतने होगा, देखिए दो एक के दो, दो तीन छः, छः में एक जोड़ेंगे कितना होगा सात ही होगा, ठीक है। उसी प्रकार देखिए, देखिए तीन का घन और दो का घन, तो देखिए तीन का घन यहाँ सबसे पहले एक लिखना है प्लस तीन का घन है तो यहाँ लिखेंगे तीन, ठीक है, और इससे एक कम करना, तीन से एक कम तो दो हो गया, और यहाँ अंतिम में आपको तीन ही लिखना है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखा हुआ है। देखिए चार का क्यूब माइनस तीन का क्यूब, तीन का घन, तो यहाँ एक लिखेंगे और यहाँ देखिए चार का घन, ये बड़ी संख्या को लिखना है, चार लिखना, फिर इसको लिख देना यानी तीन, चार गुना तीन, और यहाँ अंतिम में आपको तीन ही लिखना है। तो यहाँ देखिए जैसे इसमें तीन तिया नौ, नौ तिया कितना हो जाएगा सत्ताईस, और इसमें दो ती दो दूनी चार आठ, सत्ताईस में आठ घटाएं कितना होगा उन्नीस। तो यहाँ भी देखिए दो तिया छः, छः तिया अठारह, अठारह में एक जोड़ेंगे उन्नीस ही होगा। उसी प्रकार इसमें भी चार चार सोलह चौके चौंसठ, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, इसमें देखिए चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस और एक सैंतीस, इसमें भी उतनी होगा, ठीक है। तो इस प्रतिरूप का यानी जो ये नियम का है, इस नियम का प्रयोग करते हुए इसको हल करना है। तो देखिए कैसे हल करना है, इस प्रकार देखिए सात का क्यूब यानी सात का घन माइनस छः का घन, तो देखिए सबसे पहले आपको लिखना है एक प्लस सात गुना छः, यानी इसको यानी ये दोनों गुना करना, सात गुना छः, ठीक है, और लास्ट में तीन से गुना करना है, ठीक, इस प्रकार हल करना है। अब यहाँ देखिए कितना इक्यावन का क्यूब, इक्यावन का घन और ये पचास का घन, तो यहाँ लिखेंगे एक, ठीक है, प्लस यहाँ कितना इक्यावन, तो इक्यावन गुना क्या करेंगे पचास, और इसको यहाँ गुना, यहाँ अंतिम में तीन ही रखना है, ठीक है। तो इस प्रतिरूप का सहायता से इसको हल कर दिए, ठीक है। वीडियो अंत करते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और इससे पहले जितने वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाके देख सकते हैं।